नमस्कार दोस्तों, INDIA EDUCATION HUB के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का मैं स्वागत करती हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं allahabad university के बारे में। उसी से रिलेटेड अपडेट है, आपके सामने दिख रहा होगा कि BA LLB का पहला कट ऑफ लिस्ट जो है जारी कर दिया गया है। छात्र कई दिनों से वेट कर रहे थे कट ऑफ लिस्ट का कि कब आएगा और हमारी काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी। जैसा कि आपको पता है, अभी allahabad university में काउंसलिंग प्रक्रिया चल रही है और लगातार कट ऑफ अलग-अलग कोर्सेज के संबंधित आ रहे हैं और INDIA EDUCATION HUB आप सभी को जानकारी समय-समय पर दे रहा है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BA LLB honours का जो पहला कट ऑफ आया है वो कितना गया है, आपका फीस सबमिशन डेट क्या है, इन सभी के बारे में हम बात करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ऐसी अपडेट पाने के लिए। यहाँ पर हम आपको बता देना चाहेंगे कि INDIA EDUCATION HUB entrance exam की भी तैयारी कराता है। इसके लिए आप हमारे super 100 batch से जुड़ सकते हैं। Super 100 batch पे से रिलेटेड एक छोटा सा 2 मिनट का वीडियो है, उसे भी आप देखकर अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं कट ऑफ के बारे में कि BA LLB का इस बार कितना कट ऑफ गया है। सबसे पहले देख लेते हैं जनरल रैंक, तो 199 और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्रों का काउंसलिंग होगा। उसके बाद ओबीसी कैटेगरी में 188 और उससे अधिक अंक प्राप्त करने वाले छात्र अपना ई काउंसलिंग करवा सकते हैं। मतलब इस बार आपकी काउंसलिंग की प्रक्रिया है जो ऑनलाइन है, आप अपना REGISTRATION कैसे कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट्स कैसे वेरीफाई करवा सकते हैं, इन सभी के बारे में हमने आपको जानकारी दी है स्क्रीनशॉट, अ, जो है स्क्रीन रिकॉर्डिंग के माध्यम से कि कैसे REGISTRATION करना है, डॉक्यूमेंट्स कैसे अपलोड करने हैं, इन सभी के बारे में आपको जानकारी दी है। तो अगर आपको वो वीडियो देखना है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। आगे बात करते हैं एसटी कैटेगरी की, 134 है और एससी कैटेगरी की 169 है, या फिर उससे अधिक अगर आपने अंक प्राप्त किए हैं तो आपकी काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग का डेट यहाँ पर देख लीजिए, 27 नवंबर को आपकी काउंसलिंग है और ऑफिशियल वेबसाइट से भी हमने इसे डाउनलोड किया है, वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। अगर आपको भी डाउनलोड करना है तो आप उसके ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इलाहाबाद से रिलेटेड दोस्तों आपको सभी अपडेट समय-समय पर हम देते ही रहते हैं। उससे अलावा BHU, लखनऊ यूनिवर्सिटी और भी जितनी यूनिवर्सिटी हैं सेंट्रल, सभी से रिलेटेड अपडेट दिए जाते हैं और entrance exam की तैयारी भी कराई जाती है। इसलिए आप हमारे इस बैच से, super 100 batch से जुड़ सकते हैं, जहां पर entrance exam की तैयारी कराई जाती है। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं या आपके कोई भाई बंधु मित्र कोई भी तैयारी करना चाहते हैं तो उन सभी को ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा कि वो हमारे super 100 batch से कैसे जुड़ सकते हैं। चलिए आगे हम देख लेते हैं नोटिस। यहाँ पर आप प्रेस नोट देख सकते हैं, लिखा हुआ है। जैसा कि हमने कट ऑफ टेस्ट स्कोर की बात कर ली है, अब बात करते हैं चॉइस फिलिंग और अपलोड डॉक्यूमेंट्स। इसका डेट है 27 तारीख को ही आपका ये डेट है और 8 से लेके 5 बजे के बीच में आपको ये अपलोड करने हैं। तो जितना भी समय दिया है दोस्तों इसका ध्यान रखिएगा, उसी के बीच आप जमा कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। नोटिफिकेशन ऑफ सीट अलॉटमेंट आपको बार-बार चेक करना रहेगा कि अगर आपको सीट अलॉट हो गई है तो उसका आप देख सकते हैं, वो आपको नोटिस दे दी जाती है, वो भी आप 8 से 9 बजे के बीच चेक कर सकते हैं। सैटरडे को 28 तारीख है आपकी और सैटरडे है। फीस सबमिशन की डेट देख लीजिए, आपकी 28 तारीख है।
मतलब सैटरडे है शाम के पाँच बजे तक, मतलब आपको सुबह पता चल जाएगा अगर आपको सीट मिली होगी तो उसके बाद आपको फ़ीस सबमिशन करना रहेगा शाम के पाँच बजे तक। तो उसके बीच आप अपनी फ़ीस ज़रूर पे कर दीजिएगा। अगर आप अपनी फ़ीस नहीं पे करते हैं तो ऐसा माना जाता है कि आपने जो है काउंसलिंग नहीं कराई है और आपको वो सीट नहीं दी जाएगी, वो अगले छात्र को दे दी जाएगी। तो ये पूरा हमने आपको बता दिया कट ऑफ के बारे में, choice filling, notification of seat allotment और फीस सबमिशन। आगे भी allahabad university से रिलेटेड जो भी अपडेट आएंगे दोस्तों वो हम आपको ज़रूर देंगे। जितने भी कट ऑफ है, अभी बीएससी होम साइंस के भी कट ऑफ आए है उसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो में जानकारी देंगे। इस तरह से आपको हर सूचना हम प्रोवाइड करते हैं, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अपडेट के लिए। और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए।